जय हिंद डिफेंस लवर्स, आज की टॉप हेडलाइंस कुछ इस प्रकार है। Uttar Pradesh में सर्विस हो सकेंगे इंडियन एयरफोर्स के Mirage दो हज़ार और Rafale fighters. Engine delays के बावजूद तेजस मार्क वन फाइटर्स का प्रोडक्शन जारी। आर्टिकल तीन सौ सत्तर को लेकर पाकिस्तान का एक नया प्रोपेगेंडा। एल ए सी के पास से Arunachal Pradesh के दो लोग चाइनीज आर्मी की कस्टडी में। और ब्राजील के स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन को मेंटेनेंस सर्विस देने के लिए भारत और ब्राजील के बीच साइन होगा M O you. Times now की रिपोर्ट के मुताबिक Dassault maintenance and repair organisation India अब नोएडा में एक नई मेंटेनेंस हब को स्थापित करने के लिए तैयार है और इस मेंटेनेंस फैसिलिटी की मदद से इंडियन एयरफोर्स के जो Mirage दो हज़ार और रफाल फाइटर जेट्स हैं तो उनके टर्न अराउंड टाइम्स को बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव और तेजी से सुनिश्चित किया जा सकेगा। यानी कि ये जो फैसिलिटी है ये इंडियन एयरफोर्स के Mirage दो हज़ार और रफाल फाइटर जेट्स की मेंटेनेंस सर्विस भी प्रोवाइड करेगी। और इस योजना को लेकर सीनियर गवर्नमेंट ऑफिशियल के हवाले से बताया गया है कि ऐसा पहली बार है जब इस तरह के इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन भारत में एम आर ओ फैसिलिटी को स्थापित कर रहे हैं और ये एक बहुत बड़ा निवेश है और इस और वे उम्मीद करते हैं कि इस तरह से बाकी के ऑर्गेनाइजेशंस भी इस चीज़ को फॉलो करेंगे। और इस बात की भी संभावना है कि इस फैसिलिटी में Dassault maintenance and repair organisation fighters के लिए जरूरी स्पेयर्स को मैन्युफैक्चर करने के लिए मशीनरी भी स्थापित करेंगे। और केवल भारत के ही नहीं बल्कि हमारी फ्रेंडली फॉरेन कंट्रीज जो कि Mirage दो हज़ार और रफाल फाइटर जेट्स को ऑपरेट करते हैं तो वे भी नोएडा में स्थित इस फैसिलिटी में अपने एयरक्राफ्ट को सर्विस के लिए ला सकेंगे। और ये एक तरह से मेक फॉर the world वाले इनिशिएटिव के साथ अब मेंटेन फॉर the world वाला इनिशिएटिव है। इसके अलावा एक अपडेट यह है जिसमें इकोनॉमिक टाइम्स की तरफ से रिपोर्ट जारी करके बताया गया है कि अमेरिका से इंजन डिलेज के बावजूद भारत ने अपने तेजस मार्क वन फाइटर्स के प्रोडक्शन को जारी रखा हुआ है और जिसके साथ उम्मीद की जा रही है कि इस करंट फाइनेंशियल ईयर में तेजस फाइटर्स के इंटीग्रेटेड सिस्टम्स के साथ चौदह एयरफ्रेम्स का प्रोडक्शन हो जाएगा। और अभी भी इस बात की उम्मीद की जा रही है कि जो तिरासी तेजस मार्क वन फाइटर्स को डिलीवर किया जाना है तो इस डिलीवरी को दो हज़ार अट्ठाईस तक पूरा करने का टारगेट है। लेटेस्ट मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ब्राजीलियन नेवी के कमांडर और commander of the arm forces के साथ साथ उनके अन्य सीनियर ऑफिशियल्स जल्द ही भारत के ऑफिशियल विजिट पर होंगे। और ब्राजीलियन मिलिट्री के सीनियर ऑफिशियल्स की जो भारत की विजिट है तो ये भारत और ब्राजील के बीच मिलिट्री कॉपरेशन को और मजबूत करने के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होने वाली है, क्योंकि फाइनेंशियल एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक जिसमें टॉप डिप्लोमेट के हवाले से बताया गया है कि इस विजिट के दौरान ब्राजील में स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन्स की मेंटेनेंस से संबंधित एक एम ओ यू को अंतिम रूप दिया जाएगा। और इसके अलावा इस विजिट के दौरान जो बायलेटरल टॉक्स होंगी तो उनमें मिलिट्री एयरक्राफ्ट की खरीद और कुछ नई डिफेंस टेक्नोलॉजीज की खरीद की संभावनाओं को भी डिस्कस किया जाएगा। और जैसे कि आप सभी जानते होंगे कि ब्राजील ने भारत के मीडियम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट के रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए अपने C three nine zero aircraft को प्रपोज किया हुआ है और इस प्रपोजल में ब्राजीलियन फर्म एम्ब्रियर अपने C three nine zero aircraft को न केवल भारत में मैन्युफैक्चर करेगी बल्कि इसके साथ उनकी ई टू सीरीज के रीजनल कॉमर्शियल जेट को डोमेस्टिकली प्रोड्यूस करने की संभावनाओं को भी शामिल किया जाएगा। और इसके लिए एम्ब्रियर ने भारत के महिंद्रा के साथ पार्टनरशिप कर रखी है। बाकी मिलिट्री एयरक्राफ्ट और सबमरीन्स के अलावा ब्राजील की दिलचस्पी भारत से आकाश मिसाइल और ब्रह्मोस मिसाइल को खरीदने में भी है।
तो ये बात तो आप सभी जानते होंगे कि पाँच अगस्त दो हज़ार उन्नीस को भारत सरकार ने एक ऐतिहासिक निर्णय लेते हुए जम्मू कश्मीर से आर्टिकल तीन सौ सत्तर हटा दिया था, और जो कि एक तरह से पाकिस्तान के लिए बहुत बड़े झटके की तरह था, क्योंकि आर्टिकल तीन सौ सत्तर का हटना जम्मू कश्मीर को लेकर पाकिस्तान के प्रोपेगेंडा को काउंटर करने के लिए एक बहुत बड़ा कदम है। लेकिन तब से ही जब भी हर साल पाँच अगस्त आने वाला होता है तो उससे पहले से ही पाकिस्तान आर्टिकल तीन सौ सत्तर को लेकर अपना प्रोपेगेंडा स्टार्ट कर देता है। और इसी प्रोपेगेंडा के तहत आर्टिकल तीन सौ सत्तर के रिमूवल को जो पाकिस्तान है वो इस दिन को अपने वहाँ यौम इस्तेहसाल के तौर पर ऑब्जर्व करता है। और यौम इस्तेहसाल का मतलब हुआ डे ऑफ एक्सप्लॉयटेशन, जिसमें अलग अलग तरह की प्रोपेगेंडा एक्टिविटीज़ की जाती हैं, फिर चाहे उसमें प्रोटेस्ट करना हो, वेबिनार्स आयोजित करना हो, सेमिनार्स आयोजित करना हो, कॉन्फ्रेंस आयोजित करना हो, फोटो एग्जीबिशन हो, वगैरह वगैरह। और ये केवल पाकिस्तान के अंदर ही सीमित नहीं होता है, बल्कि पाकिस्तान इसे दुनिया भर में जहाँ जहाँ भी उनकी एजेंसीज हैं, जहाँ जहाँ भी उनके ऑफिसेज हैं, तो उनके थ्रू भी ये प्रोपेगेंडा फैलाने का प्रयास करता है। तो इस वर्ष भी कुछ ऐसा देखने को मिला है कि Africa, Belgium, Tanzania, Libya, Rwanda, Portugal, तो इन देशों में जो पाकिस्तानी एम्बेसीज हैं वो अलग अलग इवेंट्स को ऑर्गेनाइज कर रही हैं। और पाकिस्तान के अंदर खुद खाने के लाले पड़े हुए हैं, लोन मांग मांग कर पूरा देश चल रहा है, लेकिन इसके बावजूद भी आतंकवाद को सपोर्ट करना और भारत के खिलाफ प्रोपेगेंडा फैलाना, इन सभी चीज़ों के लिए पाकिस्तान के पास कभी भी बजट की कमी नहीं होती है। और पाकिस्तान की इन्हीं हरकतों के चलते ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान की जो फॉरेन अफेयर्स मिनिस्ट्री है तो उनके लिए जितना बजट एलोकेट किया जाता है तो उन्होंने इस बजट को करीब उनतीस हज़ार परसेंट ज़्यादा एक्सीड कर दिया है। बाकी इस फॉल्स नैरेटिव को फैलाने के लिए एक्स प्लेटफॉर्म, जो कि पहले ट्विटर के नाम से जाना जाता था, वो पाकिस्तान के लिए एक महत्वपूर्ण प्लेटफॉर्म की तरह है। और इस वर्ष भी एक्स प्लेटफॉर्म में पिछले तीन महीनों के अंदर एक सौ बाईस अकाउंट से पाकिस्तान के इसे आर्टिकल तीन सौ सत्तर वाले प्रोपेगेंडा को लेकर करीब चार सौ दो पोस्ट की गई हैं। इसमें से एक जम्मू कश्मीर लिबरेशन सेल नाम का हैंडल है, जो कि खास तौर पर भारत के खिलाफ नेगेटिव कंटेंट को पोस्ट करने में सक्रिय रहता है। बाकी दुनिया भर में पाकिस्तान के एम्बेसीज द्वारा ऑर्गेनाइज किए जाने वाले इवेंट्स की अगर बात करें तो अफ्रीका में जो पाकिस्तान की एम्बेसी है तो उसने पाँच अगस्त दो हज़ार चौबीस के लिए शेड्यूल किए गए अपने इस इवेंट में शामिल होने के लिए पाकिस्तान की कम्युनिटी को इन्वाइट किया है। इसी तरह से बेल्जियम में जो पाकिस्तान की एम्बेसी है उसने आज चार अगस्त दो हज़ार चौबीस को एक सेमिनार होस्ट किया था जिसका टाइटल था human rights violation in India occupied Jammu Kashmir. और ह्यूमन राइट्स की बातें भी वो कर रहे हैं जिनकी अभी कुछ ही दिनों पहले वीडियोज आई थी कि उनकी आर्मी कैसे बलूचिस्तान के सिविलियंस पर ओपन फायर कर रही है। और इसी तरह से दुनिया भर की बाकी के एम्बेसीज में भी पाकिस्तान के प्रोपेगेंडा इवेंट्स जारी हैं। और इन्हीं प्रोपेगेंडा इवेंट्स पर जो पाकिस्तानी गवर्नमेंट ओवर स्पेंडिंग कर रही है तो इसके परिणाम स्वरूप पाकिस्तान में irregular payments, poor fund management, तो इस तरह की समस्याएं अपने आप ही पैदा हो रही हैं। और अभी कुछ ही दिनों पहले एक रिपोर्ट आई भी थी कि पाकिस्तान एयरफोर्स की जो एफ सिक्सटीन फाइटर जेट्स की फ्लीट है तो वो ग्राउंडेड भी हो सकती, क्योंकि उसके लिए जो जरूरी पेमेंट्स पाकिस्तान द्वारा अमेरिका को की जानी थी तो वो ओवर ड्यू है। बाकी इस प्रोपेगेंडा में पाकिस्तान की कुछ लीडिंग न्यूज़ एजेंसीज जैसे कि radio Pakistan, independent news Pakistan, Kashmir media service, sharp media network, तो ये भी नेगेटिव मैसेजेस फैलाने में शामिल हैं। और कुछ खास तरह के हैशटैग जैसे कि hashtag I I O J K, hashtag Khalistan, hashtag Kashmir solidarity day, तो इनको भी ट्रेंड करवाने का प्रयास किया जा रहा है। बाकी पाकिस्तान की इन हरकतों से प्रभावित होकर हम आप सभी को सूचित करना चाहेंगे कि अगर आप स्क्वाडिन डॉट इन पर जाके P K M K B coupon code का इस्तेमाल करते हैं तो आपको स्पेशल डिस्काउंट मिलेगा।
टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइल एरोस्पेस इंडस्ट्रीज भारत की कंपनीज के पार्टनरशिप के साथ वाइड बॉडी एयरक्राफ्ट के लिए भारत में पी टू एफ यानी कि पैसेंजर टू फ्रीटर फैसिलिटी को स्थापित करने की योजना बना रही है और इसके साथ भारत में इंजन मेंटेनेंस, रिपेयर और ओवरहॉल की फैसिलिटी को स्थापित करने की भी योजना है। और कंपनी ऑफिशियल्स का कहना है कि भारत में पी टू एफ कन्वर्जन के लिए एक बहुत बड़ी मार्केट है और वे इसी के तहत बोइंग ट्रिपल सेवन एयरक्राफ्ट को कन्वर्ट करने की प्रोसेस में भी है, जो कि हंड्रेड टन्स ऑफ कार्गो को कैरी करेगा और ये फ्रीटर इंडस्ट्री के लिए गेम चेंजर साबित होगा। आपको स्पष्ट कर दें कि फ्रीटर एक कार्गो एयरक्राफ्ट को कहा जाता है और पी टू एफ कन्वर्जन का मतलब हुआ एक पैसेंजर एयरक्राफ्ट को कार्गो एयरक्राफ्ट में कन्वर्ट करना। बाकी वाइड बॉडी एयरक्राफ्ट की कन्वर्जन फैसिलिटी को लेकर जो इजरायली कंपनी है वो एच ई एल और एक और कंपनी के साथ बातचीत में है। इसके अलावा एक अपडेट ये सामने आया है, एल ए सी के पास के रिमोट एरिया से Arunachal Pradesh के दो लोग लगभग दो वर्षों से मिसिंग हैं और एक क्लेम किया जा रहा है कि ये दोनों ही चाइना की पीपल्स लिबरेशन आर्मी की कस्टडी में है और जब ये उन्नीस अगस्त दो हज़ार बाईस को कुछ मेडिसिन हब्स की सर्च में गए थे तो तब से ही ये वापस नहीं लौटे। और पी टी आई न्यूज़ agency के साथ बात करते हुए इनके परिजनों की तरफ से क्लेम किया गया कि इन दोनों को चाइनीज आर्मी ने डिटेन किया है। भारत में एप्पल प्रोडक्ट्स जैसे कि आईफोन, आईपैड, इन सभी का इस्तेमाल करने वाले यूजर्स के लिए भारत की कंप्यूटर इमरजेंसी रिस्पांस टीम ने एक एडवाइजरी जारी करी है, क्योंकि एप्पल सॉफ्टवेयर के कुछ खास वर्जन्स में मल्टीपल खामियां पाई गई हैं, जिसे अटैकर्स डिवाइस के सेंसिटिव डेटा को लीक कर सकते हैं। और सी ई आर टी की तरफ से जो एडवाइजरी है दो अगस्त को जारी की गई थी, जिसमें आई ओ एस और आईपैड ओ एस के सेवनटीन पॉइंट सिक्स और सिक्सटीन पॉइंट सेवन पॉइंट नाइन से पहले वाले versions, Mac O S Sonoma version के लिए फोर्टीन पॉइंट सिक्स से पहले वाले version, Mac O S Ventura version के लिए थर्टीन पॉइंट सिक्स पॉइंट एट से पहले वाले वर्जन, मैक ओ एस मॉन्टरे में ट्वेल्व पॉइंट सेवन पॉइंट सिक्स से पहले वाले वर्जन, वॉच ओ एस के टेन पॉइंट सिक्स से पहले वाले वर्जन, टी वी ओ एस के सेवनटीन पॉइंट सिक्स से पहले वाले वर्जन, विजन ओ एस के वन पॉइंट थ्री से पहले वाले वर्जन और सफारी के सेवनटीन पॉइंट सिक्स से पहले वाले वर्जन में खामियां हैं। और इसलिए सी ई आर टी ने सभी एप्पल यूजर्स को जरूरी सॉफ्टवेयर अपडेट्स के लिए एडवाइस किया है। बाकी अब समय है आज के इतिहास का। आज के दिन दो हज़ार दो में Arunachal Pradesh में देश के प्रति अपना कर्तव्य निभाते हुए सूबेदार बेलियप्पा के पी वीरगति को प्राप्त हुए थे। आज के दिन नाइनटीन नाइंटी सेवन में जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में एक ऑपरेशन के दौरान लांस नायक देवी कुमार लिम्बू ने अपना सर्वोच्च बलिदान दिया था। आज के दिन नाइनटीन नाइंटी नाइन में ऑपरेशन हिफाजत के तहत सूबेदार अवधेश ठाकुर वीरगति को प्राप्त हुए थे। आज के दिन नाइनटीन नाइंटी वन में जम्मू कश्मीर में अपने अदम्य साहस और वीरता का परिचय देते हुए बी एस एफ के दस वीरों ने अपना सर्वोच्च बलिदान दिया था। और आपके लिए आज का प्रश्न यह है कि second line of defence Bharat में किस फोर्स को कहा जाता है। और अब समय है आज के टॉप थ्री कमेंट्स का, जो ये रहे आपकी स्क्रीन पर। तो हमारे आज के इस एपिसोड के लिए इतना ही। उम्मीद है आपको एपिसोड पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें। कोई भी सुझाव या सवाल हो तो उसके लिए कमेंट सेक्शन ओपन है। और अगर आपने अभी तक Defence Squad की सुपर ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो आज ही डाउनलोड करें और एक्सप्लोर करें डिफेंस की दुनिया को एक अलग तरह से। बाकी जल्द ही मिलेंगे नए एपिसोड के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।